Welcome back to our YouTube channel story telling with Bani and Poojan और आज हम आपके लिए the Conjuring the Devil Made Me Do It नाम की एक हॉरर फिल्म की कहानी लेकर आए हैं। इस फिल्म को 6.3 रेटिंग मिले हैं आउट ऑफ 10 और इसे 89% लोगों ने लाइक किया है। ये फिल्म 13 अगस्त 2021 को रिलीज़ हुई थी और इसके बाकी के पार्ट्स की ही तरह इस फिल्म को भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। अगर आपने इस फिल्म के बाकी के पार्ट्स देखे हैं तो आपको इस बात का पता होगा कि ये फिल्म सच्ची घटनाओं से प्रेरित है। कहानी की शुरुआत एक डरे हुए बच्चे से होती है जिसे डेविल ने अपने कब्जे में कर लिया है। Ed वॉरेन और इसकी बीवी Lorraine Warren, जो कि पैरानॉर्मल एक्सपर्ट्स हैं, वो डेविड से मिलने आए हैं। वो लोग उससे बात करने आए हैं और उस वक्त उन्हें डेविड काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल लगता है। बात करने के बाद डेविड अपने कमरे में सोने के लिए चला जाता है और उसके बाद वो लोग फादर को एग्जोसिज्म के लिए बुलाते हैं। इससे पहले कि फादर वहाँ पर पहुँचते सबको डेविड के चीखने की आवाज़ आती है, क्योंकि डेविड के कमरे में कोई था जो कि उसे परेशान कर रहा था। Ed और लॉरेन के साथ साथ डेविड की फैमिली भी वहाँ पर पहुँचती है। किसी ने भी इस बात का अंदाज़ा तक नहीं लगाया था कि डेविड अपने पिता पर चाकू से वार करेगा। उन्हें अब इस बात पर भरोसा हो जाता है कि एग्जोसिज्म को जल्दी से जल्दी परफॉर्म करना होगा, क्योंकि डेविड की हालत बिगड़ती ही जा रही थी। फादर के आते ही डेविड का एग्जोसिज्म शुरू किया जाता है, लेकिन डेविड इतना छोटा है कि वो इस एग्जोसिज्म को झेल नहीं पाता। उसके शरीर की चमड़ी धीरे धीरे गलने लगती है और वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है। डेबी, जो कि डेविड की बहन है, उससे उसकी यह हालत देखी नहीं जा रही। साथ ही डेबी का बॉयफ्रेंड आर्नी भी डेविड से काफ़ी ज़्यादा करीब है। जब वो ये देखता है कि डेविड इस एग्जोसिज्म को झेल नहीं पा रहा, तब वो Ed और लॉरेन को रोकने की कोशिश करता है। जैसे ही वो लॉरेन को वहाँ से हटाने की कोशिश करता है, अचानक से डेविड छूट जाता है और वो Ed पे हमला कर देता है। Ed की छाती पर बैठकर जैसे ही वो उसके दिल पर हाथ रखता है, वो उसकी धड़कन रोक देता है। Ed धीरे धीरे मरने लगता है कि उसी वक्त आर्नी डेविड के पास आता है। डेविड के अंदर जो कोई भी आत्मा है, आर्नी उससे बात करता है। वो उस आत्मा से बात करके उसे कहता है कि अगर वो चाहे तो डेविड की जगह उसे लेकर जा सकती है। आर्नी के ऐसा कहते ही अचानक से सब नॉर्मल हो जाता है। Ed के दिल पर जो दबाव था वो अचानक से सही हो जाता है, लेकिन उसे तब भी अस्पताल ले जाया जाता है। डॉक्टरों के अनुसार Ed को हार्ट अटैक आया था। ये एक मेजर हार्ट अटैक था जिसकी वजह से उसकी जान तक जा सकती थी। तो वहीं दूसरी तरफ डेविड पूरी तरह से नॉर्मल हो जाता है, लेकिन आर्नी का क्या? आर्नी ने जो ये किया था उसे इस बात का अंदाज़ा भी नहीं था कि इसकी उसे कितनी बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है। उसके बाद से ही आर्नी को अजीब अजीब तरह की चीज़ें दिखाई देने लगती हैं। वो जब भी सोने की कोशिश करता, कुछ ऐसा होता कि वो डर कर जाग जाता। वो लड़का जो कि हमेशा हंसता खेलता रहता था, डेबी से काफ़ी प्यार किया करता था, वो किसी से भी बात करना तक बंद कर देता है। सब लोग अपनी अपनी ज़िंदगियों में इतने ज़्यादा मसरूफ़ हैं कि किसी का ध्यान आर्नी के बदलते हुए स्वभाव पे जाता ही नहीं है। एग्जोसिज्म में हुए उस हादसे के बाद Ed बेहोश था, लेकिन जैसे ही Ed को होश आता है वो लॉरेन से कहता है कि आर्नी की जान खतरे में है।
उस रोज़ आर्नी ने जब डेविड के अंदर की उस आत्मा से बात की थी तो Ed ने उसे देख लिया था। उसे इस बात पर पूरा भरोसा था कि वहाँ पर कोई ना कोई अनहोनी होने वाली है, इसीलिए वो पुलिस को आर्नी के घर भेज देता है। इससे पहले कि पुलिस वहाँ पर पहुँचती, आर्नी ब्रूनो नाम के एक लड़के को चाकू से 22 बार घोंपकर उसकी जान ले लेता है। डेबी बिल्कुल वहीं पर खड़ी थी, लेकिन उसे इस बात पर भरोसा ही नहीं हो रहा था कि ये आर्नी ने किया है। आर्नी अब वहाँ से निकलकर रोड पर चलने लगता है और वो पूरी तरह से खून से लथपथ है। पुलिस को जब वो इस हालत में मिलता है तो वो उसे गिरफ्तार करके जेल में ले जाते हैं। Ed और लॉरेन को जब इस बारे में पता चलता है तो वो लोग जेल में उससे मिलने जाते हैं। वो आर्नी को बाइबल पढ़ने के लिए कहते हैं और आर्नी बड़े ही आराम से बाइबल पढ़ लेता है, जिसके बाद उन्हें इस बात पर बहुत ज़्यादा हैरानी होती है। आर्नी के केस के बारे में जब वकीलों से बात की जाती है तो वकीलों को ये लगता है कि उसे मौत की सज़ा होने वाली है, लेकिन Ed और लॉरेन दोनों ही पुलिस वालों और कोर्ट को ये भरोसा दिलाने की कोशिश करते हैं कि वो शैतान के कब्जे में था। Ed और लॉरेन अब इस पूरे मामले की तह तक जाने की ठान लेते हैं। जब वो डेबी से इस बारे में पूछते हैं कि आखिर डेविड के साथ ये सब शुरू कब से हुआ था, तो वो उन्हें बताती है कि जब वो लोग उस घर में शिफ्ट हुए थे ये सब तब से ही शुरू हुआ था। डेविड अपने कमरे में गया और उसके बाद उसने ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना शुरू कर दिया। Ed जब उस कमरे को देखने जाता है तो वो वहाँ नोटिस करता है कि फ्लोर पर बहुत ही अजीब सा कुछ बना है। डेबी और उसके घर वालों को लगता था कि लकड़ी पर यह सब सीलन की वजह से हुआ है, लेकिन असल में ये क्या था ये देखने के लिए लॉरेन उनके घर की बेसमेंट में जाती है। लॉरेन जब उस घर की बेसमेंट में पहुंचती है तो वहाँ पर उसे एक बहुत ही अजीब सी कलाकृति बनी हुई नज़र आती है और उसे ये समझते हुए देर नहीं लगती कि ये काला जादू है। वो उस कलाकृति की फ़ोटोज़ ले लेती है और उसके बाद वो उसे Ed को दिखाती है। वो दोनों ही जब इस बारे में चर्च के लोगों से बात करते हैं तो चर्च उन्हें फादर कैसनर के घर भेजता है। फादर कैसनर चर्च से रिटायर हो चुके हैं, लेकिन फिर भी वो उन दोनों की मदद करने की भरपूर कोशिश करते हैं। जहां एक तरफ आर्नी को जेल में दोबारा से अलग-अलग तरह की चीज़ें दिखाई देने लगती हैं, वहीं दूसरी तरफ Ed और लॉरेन उस तस्वीर को जगह-जगह पर बांट देते हैं ताकि उन्हें ये पता चल सके कि इस तरह का काला जादू पहले कहीं इस्तेमाल किया गया है या नहीं। थोड़े ही दिनों के बाद उन्हें एक होमिसाइड डिटेक्टिव डेनवर की तरफ से कॉल आती है। डेनवर उन लोगों को जेसिका और केटी के मिसिंग केस के बारे में बताता है। जेसिका नाम की एक लड़की जो कि अब अपने घर से गायब थी, उसने अपनी एक दोस्त केटी को 22 बार चाकू से घोंपकर ठीक उसी तरह से मारा था जिस तरह से आर्नी ने ब्रूनो को मारा था। केटी की लाश वहीं से बरामद हो गई थी, लेकिन जेसिका के बारे में किसी को अब तक कोई अंदाज़ा नहीं था। लेकिन जेसिका के गायब होने के बाद जब उसके घर की तलाशी ली गई तो उसके घर के नीचे भी वही कलाकृति मिली जो कि डेविड के कमरे के नीचे थी।
यानी कि हो ना हो इन दोनों केसेस के बीच में कुछ तो कनेक्शन ज़रूर था और जिस किसी भी इंसान ने ये काला जादू किया था वो एक ही इंसान था। डेनवर वैसे तो इस बात में भरोसा नहीं करता कि Ed और लॉरेन बाकी लोगों से कुछ अलग हैं, क्योंकि वो काले जादू जैसी चीज़ों में मानता नहीं है, लेकिन फिर भी इस केस को सॉल्व करने के लिए वो उनकी मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। लॉरेन डेनवर को बताती है कि वो ऐसी चीज़ें देख सकती है जो कि नॉर्मल इंसान नहीं देख सकते, और इस बात को टेस्ट करने के लिए डेनवर उसके सामने कुछ चाकू रखता है। वो लॉरेन से कहता है कि इन सारे चाकुओं में से उसे वो चाकू निकालना होगा जिसे जेसिका ने केटी को मारने के लिए इस्तेमाल किया था। डेनवर के साथ साथ उसके टीममेट्स की हैरानी का ठिकाना तब नहीं रहता जब लॉरेन बिल्कुल सही चाकू निकालती है। डेनवर को अब इस बात पर कोई शक नहीं कि लॉरेन बाकी लोगों से अलग है और इसीलिए वो Ed और लॉरेन को उस जगह पर लेकर जाता है जहां वो हादसा हुआ था। लॉरेन जब उस जगह पर जाकर कॉन्सेंट्रेट करती है तो उसे अजीब अजीब तरह की चीज़ें दिखाई देने लगती हैं। लॉरेन बिल्कुल उस वक्त में चली जाती है जब जेसिका ने केटी की जान ली थी। जेसिका का पीछा करते करते लॉरेन एक पहाड़ की चोटी तक पहुंच जाती है। वो वहां से गिरने ही वाली होती है कि उसी वक्त Ed उसे बचा लेता है। लॉरेन जैसे ही होश में आती है वो डेनवर को बताती है कि जेसिका की लाश वहीं उस तालाब में है। हालांकि सर्च पार्टी तीन चार बार उस तालाब में जेसिका की लाश ढूंढ चुकी थी, लेकिन फिर भी थोड़ी देर ढूंढने के बाद उन्हें जेसिका की लाश वहीं से बरामद होती है। डेबी और डेविड जब आर्नी से मिलने जेल में जाते हैं तो उन्हें लगता है कि उसके साथ कुछ गलत हो रहा है, क्योंकि आर्नी बिल्कुल भी बोल नहीं रहा और वो बहुत ज़्यादा डरा हुआ है। डेविड अब आर्नी से बात करता है और उसे समझाने की कोशिश करता है कि वो पूरी तरह से समझ सकता है कि वो क्या फील कर रहा है। आर्नी उन दोनों को बताता है कि उसके अंदर जो कोई भी चीज़ है वो उसकी जान लेना चाहती है। वो बार बार उसे ये कहती है कि उसे अपने आप को जान से मार देना चाहिए। डेबी जैसे ही ये सुनती है वो Ed और लॉरेन को कॉल करती है। इसके बाद वो दोनों जेल में फादर न्यूमैन से बात करते हैं और आर्नी को सुसाइड वॉच पे रखा जाता है। फादर न्यूमैन उसे होली वाटर देते हैं और उसे कहते हैं कि उसे हिम्मत रखनी होगी। जेसिका की लाश मिलने के बाद लॉरेन को एक बात याद आती है कि पहली बार जब उसने डेविड को छुआ था तो उसे कुछ नज़र आया था, यानी कि उसके और जादू करने वाले के बीच में एक कनेक्शन था। यानी कि अगर लॉरेन चाहे तो वो उस जादू करने वाले को देख सकती थी। क्योंकि ये सब डेविड को छूने पर हुआ था तो लॉरेन को इस बात पर भरोसा था कि जेसिका को छूने पर भी वो उसे देख पाएगी। लॉरेन जैसे ही जेसिका का हाथ पकड़ती है उसे एक औरत दिखाई देती है। ये औरत किसी सुरंग जैसी जगह में ज़मीन के नीचे है। इस जगह की छत से पानी टपक रहा है और पास से उसे एक ट्रेन के गुजरने की आवाज़ भी आती है। लेकिन इससे पहले कि लॉरेन बाकी कुछ पता कर पाती, वो औरत उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करती है। Ed जब ऐसा होते हुए देखता है तो वो उन दोनों के बीच का कनेक्शन तोड़ देता है, लेकिन लॉरेन इसके बाद कहती है कि उसने उसे भी देख लिया है, इसीलिए उसके साथ साथ Ed की भी जान खतरे में है।
लॉरेन Ed को बताती है कि उस औरत ने डेविड और आर्नी को एक श्राप दिया है और इस श्राप के बारे में ख़ास बात यह है कि उस औरत को ये श्राप अब पूरा करना होगा, क्योंकि उसने डेविल को अपनी आत्मा देने का वादा किया है और अगर वो औरत इस श्राप को पूरा नहीं कर पाती है तो डेविल उसकी आत्मा ले जाएगा और उसे मरना होगा। Ed को अब धीरे धीरे कुछ समझ आने लगता है। वो लॉरेन से कहता है कि जेसिका और डेविड के बीच में कुछ तो कनेक्शन ज़रूर है, लेकिन इससे पहले कि वो ज़्यादा कुछ कह पाता वो वहीं पर बेहोश हो जाता है, क्योंकि वो अपनी दवाइयाँ घर पर ही भूल गया है। लकीली एम्बुलेंस वहाँ पर आ जाती है और Ed की हालत स्टेबल हो जाती है। Ed जब नींद में था तो उसके सपने में वही औरत आती है जिसने डेविड और आर्नी पर काला जादू किया था। Ed को इस बात पर भरोसा नहीं होता कि वो औरत उसे दिखाई दे रही है, क्योंकि ऐसा तभी मुमकिन था अगर Ed पर भी काला जादू किया गया हो। Ed प्रार्थना करके अपने आप को बचाकर बाहर तो आ जाता है, लेकिन फिर वो घर में यहाँ वहाँ ढूंढने लगता है, क्योंकि उसे ये लगता है कि वो कलाकृति उसके घर में भी कहीं ना कहीं ज़रूर पड़ी है। Ed की नज़र टेबल पर रखे हुए सूखे फूलों पर जाती है और जब वो उस फ्लावर बास को तोड़ता है तो उसे उसके अंदर से वही कलाकृति दिखाई देती है, यानी कि उस औरत ने डेविड और आर्नी के साथ साथ Ed पर भी वही काला जादू किया था। डेनवर अब Ed और लॉरेन पर पूरी तरह से भरोसा करता था और इसीलिए वो उन्हें जेसिका और केटी की केस फाइल्स दे देता है। Ed अपने एक टीम मेंबर ड्रू के साथ उन फाइल्स को स्टडी करने लगता है ताकि वो ये जान सके कि जेसिका और डेविड के बीच में क्या कनेक्शन है। डेबी आर्नी के पास चली जाती है ताकि वो फादर न्यूमन के साथ उसका ख्याल रखे, तो वहीं लॉरेन विचक्राफ्ट की उस किताब को लेकर फादर कैसनर के यहाँ जाती है ताकि वो उसे ट्रांसलेट करके उस कर्स को तोड़ने की विधि पता कर सके। उन फाइल्स को स्टडी करने के बाद Ed को ये पता चलता है कि जेसिका का कॉलेज फेयरफील्ड में था और ये जगह डेविड के घर के काफ़ी पास थी, यानी कि वो औरत जो कोई भी थी वो इसी जगह से थी और वो उन दोनों को जानती थी। अब वो लोग कड़ी से कड़ी जोड़ने लगते हैं। लॉरेन ने जब जेसिका का हाथ पकड़ा था तो वो उस जगह जाकर आई थी जहाँ ट्रेन की आवाज़ आ रही थी और छत से पानी टपक रहा था। Ed जैसे ही ये सुनता है उसे इस बात का एहसास होता है कि लॉरेन की जान खतरे में है और वो उसे बचाने के लिए फादर कैसनर के घर की तरफ भागता है। जैसे ही वो जल्दबाजी में घर से निकलता है एक बार फिर से वो अपनी दवाइयाँ वहीं पर भूल जाता है। फादर कैसनर लॉरेन के लिए वो बुक ट्रांसलेट कर रहे हैं। वो उसे बताते हैं कि इस श्राप को पूरा करने के लिए तीन लोगों की बलि देनी होगी। जिन तीन लोगों की बलि दी जाएगी उनमें से पहला बच्चा होगा, दूसरा एक प्रेमी और तीसरा वो इंसान जिसे भगवान में अटूट विश्वास हो। यानी कि वो पहला इंसान डेविड था, दूसरा इंसान आर्नी क्योंकि वो डेबी से प्यार करता था, और तीसरा इंसान खुद Ed क्योंकि वो भगवान में अटूट विश्वास रखता था। फादर कैसनर अब लॉरेन को अपने घर की बेसमेंट की तरफ लेके जाते हैं। वो उसे एक पुरानी फ़ोटो एल्बम दिखाते हैं जहां उसे एक बच्ची दिखाई देती है।
लॉरेन जब उस एल्बम को आगे देखती रहती है तो उसे ये समझते हुए देर नहीं लगती कि ये वही औरत है और ये औरत और कोई नहीं बल्कि फादर कैसनर की बेटी थी, जिसे उन्होंने चर्च से और बाकी दुनिया से छुपा कर पाला था। जिस घर में फादर कैसनर अपनी बेटी के साथ रहा करते थे वो एक पुरानी मिल हुआ करती थी जो बहुत सारी सुरंगों से घिरी थी। फादर कैसनर की बेटी बचपन से ही अकेली रही थी उन सारी चीज़ों के बीच में जो चर्च से अबैंडन्ड थी। वो पूरा दिन उन सुरंगों में घूमती रहती और उन अजीबोगरीब चीज़ों को देखती रहती। फादर को इस बात का कभी पता ही नहीं चला कि उनकी बेटी का ये शौक कब एक ऑब्सेशन में बदल गया। अभी वो दोनों इस बारे में बात कर ही रहे होते हैं कि तभी घर में थोड़ी सी आवाज़ होती है और फादर ये समझ जाते हैं कि उनकी बेटी वहाँ पर आ चुकी है। फादर लॉरेन को एक टनल का रास्ता दिखाते हैं और दरवाज़ा बंद कर देते हैं। वो अपनी बेटी को जान से मारने के लिए गन निकाल लेते हैं, लेकिन इससे पहले कि वो उस पर वार करते हैं उनकी बेटी चाकू से उनका गला काट देती है। लॉरेन को इस बात का विजन आ जाता है और वो ये समझ जाती है कि फादर कैसनर की मौत हो चुकी है। वो उनकी बेटी से यहाँ वहाँ भागने की कोशिश करती है और उसे बचाने के लिए Ed भी वहाँ पर पहुँच जाता है, लेकिन क्योंकि Ed पर काला जादू किया गया है इसीलिए वो लॉरेन को बचाने के बजाय उसी पे वार करने लगता है। बहुत देर तक उन दोनों के बीच में मुठभेड़ होती है और आखिर में जब वो लॉरेन को जान से मारने ही वाला होता है, लॉरेन उसे इस बात का एहसास दिलाती है कि वो उससे कितना प्यार करती है। Ed अपने अंदर के उस शैतान को काबू में कर लेता है और उस टेबल को तोड़ देता है जिसके ज़रिए काला जादू किया गया था। टेबल टूटते ही वो पूरी विधि खराब हो जाती है और क्योंकि उस औरत का दिया हुआ श्राप अधूरा रह जाता है इसीलिए डेविल आकर उसे एक दर्दनाक मौत देता है। जैसे ही Ed और लॉरेन वहाँ से निकलते हैं, Ed की तबीयत दोबारा ख़राब हो जाती है। वो लॉरेन को बताता है कि वो अपनी दवाइयाँ भूल चुका है कि तभी लॉरेन अपना लॉकेट खोलती है और उसमें से एक टैबलेट निकाल के उसे खिला देती है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ये कहानी पूरी तरह से सच थी। कोर्ट ने डिमोनिक पोजेशन वाली इस थ्योरी को मानते हुए आर्नी को सिर्फ पाँच साल की जेल की सज़ा दी थी। पाँच साल के बाद आर्नी जब जेल से रिहा हुआ तो उसने डेबी से शादी की और वो लोग आज तक एक खुशहाल ज़िंदगी जी रहे हैं। इस फिल्म के एक छोटे से हिस्से में हमें Ed और लॉरेन की लव स्टोरी भी दिखाई गई है, जहां Ed और लॉरेन पहली बार एक गजीबो में मिले थे और वहीं पर उन्होंने अपनी ज़िंदगी की पहली किस की थी। Ed अपनी पत्नी को अपने प्यार का एहसास दिलाने के लिए ठीक वही गजीबो अपने घर के बाहर भी बनवाते हैं। फिल्म के आखिर का पार्ट आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगने वाला है क्योंकि उसके बाद आपको इस कहानी की ओरिजिनल तस्वीरें दिखाई जाती हैं। सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे डरावना पार्ट ये है कि हमें उस एग्जोसिज्म की ओरिजिनल ऑडियो भी प्ले करके दिखाई जाती है। तो I would insist कि अगर आपको ये फिल्म देखने का मौका मिलता है तो आप इसे आखिर तक देखें। पता नहीं आपका क्या मानना है, लेकिन मुझे ये लगता है कि हो सकता है कि उस वक्त अवेयरनेस इतनी ज़्यादा न रही हो, क्योंकि जिस तरह से आर्नी को डिमोनिक पोजीशन वाली थ्योरी के तहत पाँच साल की सज़ा दिलवाई जाती है, ये भी हो सकता है। I am not sure, लेकिन ये हो सकता है कि ये बस एक वहम क्रिएट किया गया हो। बट इस बात में से हमें से कोई इनकार नहीं कर सकता कि Ed और लॉरेन ने उन दिनों जो किया था वो काफ़ी काबिल तारीफ था।
So thank you so very much. हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर कि आपका इस कहानी के बारे में क्या मानना है। और अगर आपने ये वीडियो आखिर तक देखी है तो बहुत से लोगों ने हमें ये कहा कि उन्हें हमारी Instagram आईडी चाहिए, तो आपको डिस्क्रिप्शन में इस बार Instagram आईडी मिल जाएगी। आप हमें वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं और अपनी फिल्मों की फरमाइशें दे सकते हैं। Thank you so very much guys and stay tuned. Bye bye.